फ्रेंड्स, इस वीडियो में NCERT बेस्ड पर इंग्लिश 11th क्लास की बुक हॉर्नबिल में प्रोज के first chapter the portrait of a lady की स्टडी करेंगे, जिसको ऑथर खुशवंत सिंह ने लिखा है। मेरी दादी हर एक की दादी की तरह बूढ़ी औरत थीं। वे बूढ़ी थीं और 20 साल से उनके चेहरे पर झुर्रियाँ थीं, जब से मैं उनको जानता था। लोग कहते थे कि वे कभी बहुत खूबसूरत और जवान थीं और उनका एक पति भी था, मगर इस बात पर विश्वास करना मुश्किल था। मेरे दादा की तस्वीर ड्राइंग रूम में लकड़ी की एक चकोर फ्रेम में टंगी हुई थी। उन्होंने एक बड़ी पगड़ी और ढीले कपड़े पहने हुए थे। उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी ने उनकी छाती का काफ़ी हिस्सा ढक रखा था और वे कम से कम सौ साल के लग रहे थे। वे काफ़ी हद तक ऐसे शख्स नहीं लग रहे थे जिनके कोई बीवी या बच्चे हों। वे ऐसे लग रहे थे जैसे कि उनके बहुत से पोते या पोतियाँ हों। जहाँ तक मेरी दादी के जवान और खूबसूरत होने की बात है, ये विचार अक्सर बगावत करता था। वे अक्सर हमें खेलों के बारे में बताती थीं, जिनको वे बचपन में खेला करती थीं, जो काफ़ी बेतुका लगता था और उनकी तरफ से अशोभनीय लगता था। हम उन्हें पैगंबरों की कहानियों की तरह मानते थे जो वे हमें बताया करती थीं। वे हमेशा से छोटे कद की, मोटी और हल्की सी झुकी हुई थी। उनका चेहरा आड़ी तिरछी झुर्रियों से इस जगह से उस जगह चल रहा था। हमें पक्का भरोसा था कि वे हमेशा ऐसी ही थी जैसे हम उनको जानते थे। वे इतनी बूढ़ी थीं कि वे इससे ज़्यादा और बूढ़ी नहीं हो सकती थीं और 20 सालों से एक ही उम्र में रुक गई थीं। वे कभी भी आकर्षण नहीं हो सकती थी, मगर वे हमेशा से खूबसूरत थीं। वे घर में इधर-उधर बेदाग सफ़ेद कपड़ों में बेढंगे तरीके से चलती थीं। अपने झुकाव में बैलेंस करने के लिए वे अपना एक हाथ कमर पर रखती थीं और दूसरे हाथ में तस्बीह की मोतियां पड़ती रहती थीं।
उनके सफ़ेद बालों के गुच्छे उनके पीले झुर्रीदार चेहरे पर बेतरतीब ढंग से बिखरे रहते थे और उनके होठ प्रार्थना में जो सुनाई नहीं पड़ती थी, में हिलते रहते थे। हाँ, वे खूबसूरत थीं। वे पहाड़ों में सर्दी के एक दृश्य की तरह थी, जो सफ़ेद शांत तस्वीर की तरह दिखाई देता था, जहाँ सुकून और इत्मीनान मिलता था। मैं और मेरी दादी अच्छे दोस्त थे। मेरे पेरेंट्स ने मुझे मेरी दादी के पास छोड़ दिया था, जब वे शहर में रहने के लिए गए थे। मैं और मेरी दादी लगातार एक साथ रहते थे। वे मुझे सुबह में जगाया करती थीं और स्कूल के लिए तैयार करती थीं। वे अपनी मॉर्निंग प्रेयर एक ताल में गाया करती थीं। जब वे मुझे नहलाया और कपड़े पहनाया करती थीं, इस उम्मीद में कि मैं सुनूँगा और इसे दिल से जानूँगा। मैं सुनता था क्योंकि मैं उनकी आवाज़ को पसंद करता था, मगर इसे सीखने की परेशानी कभी नहीं उठाई। उसके बाद वे मेरी तख्ती लाती थीं, जिसको वे पहले ही साफ करके गजनी मिट्टी से पोत देती थीं। वे मिट्टी की छोटी दवात और एक लाल कलम लाती थीं। उनको एक बंडल में बांधती थीं और मुझे देती थीं। बासी रोटी जिस पर थोड़ा मक्खन और चीनी लगी होती थी का नाश्ता करता था और उसके बाद हम स्कूल जाते थे। गाँव के कुत्तों के लिए वे अपने साथ बहुत सारी बासी रोटियाँ ले जाती थीं। मेरी दादी हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी क्योंकि स्कूल मंदिर से जुड़ा हुआ था। पुजारी हमें वर्णमाला और सुबह की प्रार्थना सिखाता था। जिस समय बच्चे बरामदे में दोनों ओर पंक्तियों में बैठते थे, वर्णमाला या प्रार्थना एक आवाज़ में गाते थे। मेरी दादी मंदिर में धार्मिक ग्रंथ पढ़ती थी। जब हम दोनों अपना काम पूरा कर लेते थे, हम दोनों साथ वापस आते थे। इस समय हमें गाँव के कुत्ते मंदिर के दरवाजे पर मिलते थे। हम उनके लिए जो रोटियाँ फेंकते थे, वे एक दूसरे से उनके लिए गुर्राते हुए और लड़ते हुए हमारे घर तक हमारे पीछे पीछे आते थे। जब मेरे पेरेंट्स शहर में आराम से रहने लगे तो उन्होंने हमें बुला लिया। वे हमारी दोस्ती का महत्वपूर्ण पड़ाव था। अगरचे हम एक ही कमरे में रहते थे, मेरी दादी अब मेरे साथ स्कूल नहीं आती थी। मैं एक अंग्रेजी स्कूल में बस से जाया करता था। वहाँ गलियों में कुत्ते नहीं होते थे।
और दादी अपने शहरी मकान के अहाते में गोरैयों को दाना चुगाती थी। जैसे जैसे समय गुजरता गया, हम एक दूसरे से और कम मिल पाते थे। कुछ समय तक उन्होंने मुझे जगाना जारी रखा और मुझे स्कूल के लिए तैयार करती रहीं। जब मैं वापस आता तो वे मुझसे पूछा करती थीं कि टीचर ने मुझे क्या पढ़ाया। मैं उनको बताया करता था अंग्रेजी शब्द और पाश्चात्य विज्ञान और शिक्षा, गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत, आर्किमिडीज का सिद्धांत, पृथ्वी गोल है आदि। इससे उनको दुख होता था। वे मेरे पाठों में मेरी मदद नहीं कर पाती थी। वे उन चीज़ों में विश्वास नहीं करती थी जो टीचर अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाया करते थे और इस बात से दुखी हुई कि ईश्वर और धार्मिक ग्रंथों के बारे में कोई शिक्षा नहीं दी जाती थी। एक दिन मैंने बताया कि हमें संगीत के पाठ सिखाए जा रहे हैं। वे बहुत परेशान हुई। उनके नज़दीक संगीत अश्लीलता से जुड़ा था। संगीत पर वेश्याओं और भिखारियों का अधिकार था और वे अच्छे लोगों के लिए नहीं होता था। उन्होंने कुछ नहीं कहा, पर उनकी चुप्पी का मतलब न कबूल था। उसके बाद वे मुझसे बहुत कम बात करती थी। जब मैंने विश्वविद्यालय में प्रवेश किया तो मुझे घर पर अपना एक कमरा अलग दिया गया। दोस्ती की सामान्य कड़ी टूट गई। मेरी दादी ने अकेलापन चुपचाप कबूल किया। वे किसी से बात करने के लिए अपना कताई का चरखा बहुत ही कम छोड़ती थीं। सुबह से लेकर शाम तक वे अपना चरखा काटती रहती और प्रार्थना करती रहती थी। दोपहर बाद थोड़ी देर के लिए वे आराम करती थीं और फिर गोरैयों के आगे दाना डालती थीं। जब वे बरामदे में बैठती थीं और रोटी के छोटे छोटे टुकड़े तोड़ती थीं, तब उनके चारों ओर सैकड़ों चिड़ियाँ इकट्ठी हो जाया करती थीं। उनके चहचहाने और फड़फड़ाने से शोर शराबा पैदा होता था। कुछ चिड़ियाँ आती थीं और दादी के पैरों पर बैठ जाती थीं और कुछ कंधों पर। कुछ चिड़ियाँ तो दादी के सिर पर भी बैठ जाती थीं। दादी मुस्कुराती थीं, लेकिन वे उनको कभी भी डराकर नहीं भगाती थीं। दिन का ये आधा घंटा उनके लिए सबसे ज़्यादा खुशी का होता था। जब मैं जब मैंने आगे अध्ययन करने के लिए विदेश जाने का इरादा किया तो मुझे यकीन था कि मेरी दादी दुखी होंगी। मैं पाँच साल के लिए बाहर रहूँगा और उनकी उम्र में कोई कमी नहीं कर सकता, पर मेरी दादी ऐसा कर सकी। वे भावुक भी नहीं हुई। वे मुझे रेलवे स्टेशन पर छोड़ने के लिए आई, पर उन्होंने कोई बात नहीं की।
कोई भाव नहीं दिखाए। उनके होठ प्रार्थना में हिल रहे थे, उनका मन प्रार्थना में खोया हुआ था। उनकी अंगुलियाँ उनकी तस्बीह के मोतियों को पढ़ने में मशगूल थी। उन्होंने चुपचाप मेरा माथा चूमा और जब मैं चला तो मैंने गीली छाप को अपने मन में संजोया, जैसे कि वह शायद हमारे बीच में भौतिक संपर्क का आखिरी निशान था, पर ऐसा नहीं था। पाँच सालों के बाद मैं घर वापस आया और दादी मुझे स्टेशन पर मिली। वे मुझे ज़रा सी भी बुरी नज़र नहीं आई। उनके पास अब भी कहने के लिए समय नहीं था। और जब उन्होंने मुझे अपनी बाहों में समेटा तो मैंने उनको अपनी प्रार्थना कहते हुए सुना। मेरे आने के, मेरे आने के पहले दिन भी उनके सबसे ज़्यादा खुशी के लम्हे गोरेयाओं के साथ थे, जिनको वे बहुत देर तक चुगाती रहीं और खिलवाड़ में उनको फटकारती रहीं। शाम को दादी में एक बदलाव दिखाई दिया। उन्होंने प्रार्थना नहीं की, उन्होंने पड़ोस की औरतों को इकट्ठा किया, एक पुराना ढोल लिया और गाना शुरू किया। काफ़ी दिनों से इस्तेमाल में न आए ढोल की ढीली खाल को वे घंटों तक पीटती रहीं और योद्धाओं के घर वापसी का गीत गाती रहीं। हमें उनको रोकने के लिए रजामंद करना पड़ा, जिससे उन पर ज़्यादा जोर ना पड़े। जब से मैं उनको जानता था, ये पहला मौका था जब उन्होंने प्रार्थना नहीं की। अगली सुबह वे बीमार हो गईं। उनको मामूली बुखार था और डॉक्टर ने बताया बुखार उतर जाएगा, लेकिन मेरी दादी ने दूसरी बात सोची थी। उन्होंने हमें बताया कि उनका अंत करीब आ गया है। उन्होंने हमसे कहा कि अपने जीवन के आखिरी पड़ाव के कुछ घंटों पहले मैंने प्रार्थना करनी छोड़ दी थी, यानी वे हम लोगों से बातें करने में समय गंवाना नहीं चाहती थी। हमने मना किया, मगर उन्होंने हमारे एतराज़ को अनदेखा कर दिया। वे सुकून से बिस्तर पर लेट गईं, प्रार्थना करते हुए अपनी तस्बीह पढ़ती रहीं। हमारे शक करने से पहले ही उनके होठ हिलने बंद हो गए और उनकी बेजान उंगलियों से मोतियों की माला छूट गई। उनके चेहरे पर पीलापन छा गया। हम जान गए कि वे मर चुकी हैं। हमने उनको चारपाई से उतारा और रिवाज के मुताबिक उनको ज़मीन पर लिटा दिया और उनके ऊपर लाल कफन डाल दिया। रोने पीटने के कुछ घंटों बाद उनके अंतिम संस्कार का इंतज़ाम करने के लिए हमने उनको अकेला छोड़ दिया। उनका दाह संस्कार करने के लिए लकड़ी की एक अर्थी के साथ शाम को हम उनके कमरे में गए। सूरज छिपने वाला था और एक चमकदार सुनहरी चमक के साथ उनका कमरा और बरामदा चमकीला हो रहा था। हम अहाते में आधी दूरी पर रुक गए। सारे बरामदे और उनके कमरे में जहां दादी निढाल पड़ी थी और लाल कफन में ठीक से लपेटी गई थी, हजारों गोरेयां फर्श पर तितर बितर हुई बैठी थी। चहचहाने की कोई आवाज़ नहीं थी। हमें चिड़ियों की हालत देखकर दुख हुआ और मेरी माँ उनके लिए कुछ रोटियां लाई। उन्होंने दादी की तरह ही उन रोटियों के छोटे छोटे टुकड़े किए और गोरेयों के आगे डाल दिए। गोरेयों ने रोटी पर कोई ध्यान नहीं दिया। जब हम दादी की अर्थी को उठाकर ले गए तो वे सब चुपचाप उड़ गईं। अगली सुबह को रोटियों के टुकड़ों को जमादार ने कूड़ेदान में बुहार दिया। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ifti sir को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.